सभी मित्रों को जय जय सिया राम। प्रभु श्री राम की कृपा हमारे सभी मित्रों पर बनी रहे, यही हमारी मंगल कामना है। तो कबीर दास जी का जब कीर्ति फैलने लगा तो कबीर दास जी के यहाँ बहुत भारी भीड़ होने लगा। सब लोग आते थे उनके दर्शन करने। तो कबीर दास जी ने देखा कि इससे तो भक्ति में बहुत बाधा पहुँचती है, इसलिए अपने बढ़ती हुई प्रतिष्ठा को घटाने के लिए कबीरदास ने नए नए कौतुकों की रचना प्रारंभ कर दी। एक दिन कबीरदास जी की कि एक वेश्या को अपने साथ में ले लिया। उस समय ऐसा मालूम होता था कि भजन भाव को छोड़कर ये उसी के रंग में रंग गए हैं, परंतु सच्ची बात तो यह थी कि मुझे कुमार्गी समझकर लोग मेरे पास न आए, मेरे भजन में बाधा न हो। श्री कबीरदास जी को एक वेश्या के साथ देखकर संत जन डर गए कि श्री कबीरदास जी यदि माया से मोहित हो सकते हैं तो हम सरीखे साधारण लोग कैसे बचेंगे। और जो उनके विरोधी थे उनके मन में बड़ा भारी सुख हुआ। वे कहने लगे, हम तो कहते ही थे कि यह ढोंगी है, हमारी बात सच निकली। कबीरदास जी ने जब संत और असंतों के ऐसे भाव जाने तब वे वेश्या को साथ लिए वहां पहुंचे जहां काशी के राजा की सभा लगी हुई थी। राजा ने शिष्य होते हुए भी कबीरदास जी का कुछ भी सम्मान नहीं किया, फिर भी यहाँ बैठ गए और मानसी भाव से श्री जगन्नाथ भगवान का ध्यान करने लगे। थोड़ी देर बाद उन्होंने उठकर वही अपने पात्र से जल गिरा दिया। यह देखकर राजा के मन में कुछ चिंता हुई और उसने पूछा कि आपने यह क्या किया, जल क्यों गिराया? तो कबीरदास जी ने कहा कि श्री जगन्नाथपुरी में श्री जगन्नाथ जी का रसोईया भोग का थाल मंदिर में लिए जा रहा था, उसका पैर जलने वाला था, इसलिए आग को बुझाकर मैंने उसकी रक्षा की। यह सुनकर सभी को बड़ा आश्चर्य हुआ। राजा ने इसकी जांच के लिए आदमी भेजे। उन्होंने लौटकर समाचार दिया कि श्री कबीरदास जी की बात सत्य है। राजा ने मन में अपना अपराध मानकर रानी से श्री कबीरदास जी की वह बात तो सत्य निकली। रानी से कहा, राजसभा में कृपा करके पधारे, मैंने उनका अपमान किया, इसलिए मेरे मन में बड़ा भारी दुख है। इस अपराध से बचने के लिए मैं कौन सा उपाय करूं? रानी ने कहा कि उन्हीं की शरण में जाने से काम बनेगा। तब राजा ने घास का एक बड़ा भारी बोझ सिर पर रख लिया और गले में कुल्हाड़ी बांध ली। इस प्रकार भाग भाव में भीगा हुआ राजा रानी को साथ में लेके श्री कबीरदास जी के शरण में चला। राजा रानी ने लोक लज्जा का सर्वथा परित्याग कर दिया था। दोनों बाजार से होकर निकले। हमने बड़ा अनुचित कार्य किया है, ऐसा सोच सोचकर उनके शरीर क्षण प्रतिक्षण क्षीण हो रहे थे। श्री कबीरदास जी ने दूर से राजा को आते देखा तो अत्यंत व्याकुल हो गए। वे उठकर राजा के पास आए और उन्होंने घास का बो, बोझ उतरवा दिया, गले से कुल्हाड़ी खुलवा दी राजा रानी के भाव से श्री कबीरदास जी संतुष्ट हो गए। मैं तुम्हारे ऊपर रुष्ट नहीं हूँ, ऐसा कहते हुए उन्होंने उपदेश देकर उन्हें आनंदित किया। श्री कबीरदास जी की बढ़ती हुई इस महिमा को देखकर ब्राह्मणों के मन में ईर्ष्या पैदा हो गई। उस समय भारत का तत्कालीन बादशाह सिकंदर लोदी काशी आया हुआ था। भक्ति विमुख ब्राह्मणों ने श्री कबीरदास जी की माता को भी अपने पक्ष में कर लिया और इकट्ठे होकर सिकंदर लोदी के दरबार में गए। सबों ने पुकार की कि इस कबीरदास ने सारे गाँव को दुखी कर रखा है। मुसलमान होकर हिंदू बाबा जी बन गया है, किसी धर्म को न मानकर ढोंग फैलाता रहता है। बादशाह ने तुरंत आज्ञा दे दी कि उसे अभी पकड़कर मेरे पास ले आओ, मैं उसे देखूँगा कि वह कैसा मक्कार है। बादशाह की आज्ञा पाकर सिपाही लोग श्री कबीरदास जी को ले आए और बादशाह के सामने खड़ा कर दिया। तब किसी काजी ने श्री कबीरदास जी से कहा कि ये बादशाह सलामत है, इन्हें सलाम करो। कबीरदास जी ने उत्तर दिया कि हम श्री राम के अतिरिक्त दूसरे किसी को सलाम करना जानते ही नहीं है। श्री कबीरदास जी की बातें सुनकर बादशाह ने इन्हें लोहे की जंजीर से बंधवाकर गंगा जी की धारा में डुबा दिया। परंतु ये जीवित ही रहे। लोहे की जंजीर न जाने कहाँ गई। एक गंगा जी की धार से निकलकर तट पर खड़े हो गए। इसके पश्चात बादशाह की आज्ञा से बहुत सी लकड़ियों में इन्हें दबाकर आग लगा दी। उस समय एक नया आश्चर्य हुआ। सभी लकड़ियाँ जलकर भस्म हो गई और इनका शरीर इस प्रकार चमकने लगा जिसे देखकर तपे हुए सोने की चमक भी लज्जित हो जाए। जब यह उपाय भी राजा का व्यर्थ हो गया तो एक मतवाला हाथी लाकर उसे उनके ऊपर झपटाया गया, परंतु लाख कोशिश करने पर हाथी श्री कबीर दास जी के पास नहीं आया। इनके समीप में हाथी न आने का कारण यह था कि स्वयं श्री राम जी सिंह का रूप धारण कर श्री कबीर दास जी के आगे बैठे थे। बादशाह सिकंदर लोदी ने श्री कबीर दास जी का ऐसा अद्भुत प्रभाव देखा तो वह सिंहासन से कूदकर इनके चरणों पर गिर पड़ा और हाथ जोड़कर प्रार्थना करने लगा कि आप आप कृपा करके ईश्वर के कोप से मुझे बचा लीजिए। श्री कबीर दास जी ने कहा कि अब कभी भी किसी साधु संत के ऊपर ऐसा गजब न करना। बादशाह ने कहा, प्रभो, गाँव तथा देश तथा अनेक सुख सुविधा के सामान जो भी आप चाहे वह सब मैं आपको दूँगा। तब कबीरदास जी ने उत्तर दिया, हम तो केवल श्री राम जी को चाहते हैं और उन्हीं को अष्ट प्रहर जपते हैं, दूसरे किसी धन से हमें कुछ भी प्रयोजन नहीं है। इस प्रकार बादशाह से सम्मानित होकर कबीरदास जी घर आए।
श्री कबीरदास जी के विजय से वे विरोधी ब्राह्मण लोग अत्यंत लज्जित हुए। साधुओं से साप दिलाकर इन्हें परास्त करने के विचार से उन्होंने अपने से चार ब्राह्मणों के सुंदर बैरागी साधुओं से वेश बनाए। उन चारों को चारों दिशाओं में भेज दिया। वे लोग दूर दूर तक गाँवों में साधुओं के स्थानों और नामों को पूछ पूछ कर सब जगह सबको न्योता दे आए कि अमुक दिन श्री कबीरदास जी के यहाँ भंडारा है, वस्त्र और दक्षिणा का भी प्रबंध है, आप आइए। भंडारा सुनकर अगणित साधु संत श्री कबीरदास जी के यहाँ आए। तब कबीरदास जी घर से अलग कहीं दूर जाकर छिप गए। अपने भक्त की प्रतिष्ठा रखने के लिए भगवान स्वयं श्री कबीरदास जी का रूप धारण करके आ गए और भंडारे का प्रबंध करने लगे। बड़ी बड़ी पंगतें बैठी। अब कबीरदास जी भी आकर इन्हीं में मिल गए। भगवान ने खिला पिला कर और दान सम्मान से सभी साधु संतों को तथा श्री कबीरदास जी को भी अच्छी प्रकार से प्रसन्न किया। श्री कबीरदास जी को मोहित करने के लिए स्वर्गलोक से एक अप्सरा सुंदर वेशभूषा बनाकर आई, लेकिन उनके हृदय में दृढ़ भक्ति भाव को देखकर वह आपस चली गई, क्योंकि उसकी लाग नहीं लगी। श्री कबीरदास जी के सम्मुख आकर भगवान ने अपना चतुर्भुज रूप प्रकट कर दिया। उसका दर्शन करके इनके नेत्र सफल हो गए। ऐसे परम सौभाग्यशाली संत श्री कबीरदास जी थे। भगवान ने अपना कर कमल इनके मस्तक पर रखकर कहा, तुम धन्य हो, तुम्हारी बुद्धि मेरे नाम रूपादि में पक गई है। अपनी इच्छा अनुसार जब तक चाहो इस मर्तलोक में रहो और मेरे गुणों का गान करो। उसके बाद अपने इस शरीर के सहित मेरे परम धाम बैकुंठ में चले आना। मगहर में जाकर कबीरदास जी भगवत भक्ति का प्रताप दिखाया, भक्ति का प्रचार किया और अंत समय में कबीरदास जी बहुत से पुष्प मंगाए, उन्हें बिछाकर लेट गए और भगवान से जा मिले। तो बोलिए जय श्री राम, जय श्री राम।